जैन साब लड़का है राहुल युक्रेन से आया क्या कुछ कहोगे? बच्चे सुरक्षित पहुंचे हैं इसके लिए मैं मानिय मोदी जी का और पूरी बारत सरकार का तई दिल से धन्यवाद करता हूँ सुरक्षित पहुंचे हैं इसे हम जानने का परियास करेंगे पैसे लेने के लिए गरता हूँ साबुड़ कर खंद करता है पहले दिन जब धमाके हुए थे उसके बाद तो बहुत ही जादा बेड़ हो गई थी लोग में अफरात अफरी का महोल था जिसको जो मिल रहा था जैसे मिल रहा था सब उठा रहे थे उनों लोग समा निकठा कर रहे थे उस वक्त पर हम लोग भी निकले कि अभी क्या गरे हैं फस गए हैं हम भी पैनिक थे बहुत पैनिक थे उस वक्त कि अब तो फस चुगे हैं अब क्या कर सकते हैं तो हमने जितना भी हो सके, जो भी हो सके, जितने भी रिसूर्स के प्रक्टा कर सके हमने किये, उसके बाद फिर साइरंस बजने शुरू उए, तो हम नीचे हम लोग फ्लैट में रहते थे, तो वहाँ पर हमने नीचे बंकर में अपना थोड़ा पानी और खाने का समान रख दि बाहर कितने शुए सही स्परूशलब में लुंकि और वह कोई बूरा हाल घ्ला मजब नुरा हो रोर्एंट से निकलने का मतलब कोई तरीका नहीं था we tried our best from the railways first पर कोई chance नहीज़ा वहाओ पिवीड बहुत ज़ादा थी वह लोकवस कोहीं प्रेफरेंच दे रहे दे प्रेफरेंच यी क्या हूं थो अमें चढनी नहीं दे रहे दे इस थे भी त्रेटनिंग धर्येक ली कि आप लोग मज चढ़ो सो हम ट्रेंश मिसली हमने एक बार ट्राय गया फिर हमने सोचा कि कोई फाइदा नहीं है उसके बाद वहाँ पर कोडिनेटर्स होते हैं जो बच्चों के मतलब वहाँ पर रहने वाले लोकल्स होते हैं इंडियन्स होते हैं पर वो वहाँ ही पर रहते हैं तो उन लोगों से हमने contact करके उनकी help ली हमने उनके थूर हमने bus book करी पहले 28th को हमने bus book करी फिर bus में कोई technical issue हुआ पता नहीं क्या हुआ वो bus cancel हो गई उसके बाद हमें बहुत जादा panic हुआ गई अब क्या गरें हमने bus भी book करी वो भी cancel हो गई तो उस time बे थोड़ा pressure था फिर हमने दुबारा एक और कोशिश करी फिर अगले दिन के हमने 1st March की bus book करी फिर हम उस bus के थूर आये हम लोग को ट्राय कलर ने बहुत help करी उस time बे हम लोग Indian flag लगाये हमने अपनी bus पे checkpoints थी बहुत सारी checkpoints थी करीब 50 के around checkpoints थी सब checkpoints में रोका जाता था सिर्फ ये check करने के लिए कि Indian nationals ही बैठे है न बस में कहीं बीच में कोई और तो नहीं बैठा चुपके सिर्फ ये check किया जा रहा था उसके अलावा कुछ नहीं हम लोग border पर पहुचे हम पहुचे थे border पर रात में हम पहुचे थे शाम 7 बजे hungry border पहुचे थे वो railway station है वहां से हम लोग immigration की line में करीब 10 गंटे गरीब खड़े रहे obviously ठंड थी पैर बिल्कुल उस time पर सुनने हो चुगे थे हम इन नहीं पता था मुझे feel भी नहीं उरा था सच बताऊं कि मेरे पैर भी है उसके बाद हमारा खाना खतम हो चुका था जो हम lekk आये थे जो हमारे पास जो भी समान था खतम हो चुका था पहले यी बस में ही क्योंकि बस की बेमारी जर्नी करीब 40 गंटे की थी उसके बाद हमें 10 गंटे भूखे पयासे वहीं पर कड़े रहना पड़ा हम लोग वहाँ पर volunteer थे पर वो लोग वही है वो लोग वहाँ पर बीफ का खाना दे रहे थे वो तो हम खा ही नहीं सकते वो तो कोई option था ही नहीं हमारे लिए उसके बाद फिर वही है हमने किसी तरह करके border cross किया उसके बाद हमें पूरी help मिली embassy के तरफ से वहाँ पर हम हंगरी में जो volunteers थे उनका भी बहुत बड़ा thank you करना चाहेंगे उन लोगों ने बहुत help करी वहाँ पर उन्होंने हमें fruits वगरा दिये पानी दिया उन्होंने हमें सब कुछ provide कराया उसके बाद हमें वहाँ से embassy पहले हम लोग border cross किये जलोनी station पहुचे वहाँ से हमें train tickets मिली Hungary की government ने वो trains free कर रखी थी बच्चों के लिए कि आप लोग आए सीधा tickets लें और capital Budapest पहुचे वहाँ से हम बुड़ापेस्ट गए, बुड़ापेस्ट पहें हमें embassy के लोग मिले, embassy थे, volunteers थे, उन लोगों ने हमारी help की they help us register and then we got the buses from there, we go directly to the airport and the airport we get to the check-ins after check-ins हम लोग जैसे ही हमें flights की ticket मिल गई, वहाँ पे हमने अपना phone वगेरा charge किया क्योंकि हम लोग को घर से भी contact करना था, after long journey of 60 hours हमारे phones, power bank, सब discharge हो चुगे थे उसके बाद हम लोगों ने phones वगेरा charge के घर contact किया, घरवालों को inform किया कि हम लोग safely airport पे हैं, हम लोग अभी flights का इंतजार कर रहे हैं जब आपको पता चला कि रूस और उकरेन के बीच यूद छिड़ गया है, तो उस टाइम पे दिमाग में क्या चल रहा है उस टाइम पे दिमाग में तो सबसे पहले तो यही आया था कि अब यहां से निकले कैसे क्योंकि मेरी खुद की फ्लाइट थी 26th की और प्लस में मेरे कुछ फ्रेंड्स थे जो लोग कीव में गए थे क्योंकि उनकी फ्लाइट सी 24th डेट की, तो अभी उन लोगों के लिए भी टेंशन हुई, घरवालों के लिए तो चिंता हो ही रही थी कि अब घरवालों को घरवाले इतना टेंशन लेंगे, पैनिक होंगे घरवाले, पैनिक तो हम में भी था, पर घरवाले दूर है और उनको ज़्यादा टेंशन होती है, कि हमारा बच्चा हम से दूर है, उस चीज़ के हमें ज़्यादा टेंशन हुई, उसके बाद हमारे जो फ्रेंट्स थे, कीव में दे, क्योंकि हमें पता लगा था कि कीव पर ज़्यादा टेग हो रहा है, क्योंकि वो capital city है, तो हमें उ गौर्मेंट ने हमारे लिए सबसे बड़ा ये करा, कि हमारे जो ट्राइकलर था, उसके प्राउड के साथ हम चल पए, वो सबसे बड़ी बात थी, क्योंकि हमने पागिस्तानी बच्चों को भी देखा, और भी कंट्रीस के बच्चों को देखा, उन लोगों के लिए बहुत कुछ पोल भी नि, हम लोग डड़े अन्य कल पा रहे हैं, एसा भी कहा जा नहीं जो बच्चे आए, उनसे जो किराया है वो ज्यादा- Yeah ज्यादा किराया लिया गया है, Honor audio कि निया जदक लिए हैं और ऴोड़ों बसका की राया होता है, था helio को और था,वो खुश होडमें वहां पर बच्चे और भी हों ऑना जाएं सी हूं काल्बी यह कतलू यह तो किसी भी तरथिक निखाला जाए। हमने पहले भी कोशिश करी थी बसिस अरेंज करने की तो उस देट तक तो हमें पर्मीशन ही मिल रही थी हमारी सिटी की तरफ से ही कि बसिस ले जा सकते हो आप हमें 28 को पर्मीशन मिली हमारी वही बात है हमने जितना भी कर सके हैं उस टाइम में हमने बस यही कोशिश करागी, अपने आपको काम रखें, किसी तरह भी यहाँ से निकलें, इस सिचुएशन से बाहर निकलने की कोशिश करी हैं हम लोगों ने, अभी हम अपना effort ही डाल सकते थे, उमीद तो अभी क्या ही, उमीद तो क्या रखते हैं उस टाइम है, क्योंकि कुछ नहीं कह सकते, कब क्या हो जाए, आज कैसा महसुस कर रहे हैं, क्या सरकार को कहें हैं, सरकार को मैं बहुत बड़ा thank you करना चाओंगा, मैं सभी volunteers को thank you करना चाओंगा, Indian embassy को thank you करना चाओंगा, इतने uncertain times में उन लोगों ने हमारी इतनी help करी, उन लोगों ने खड़ी है, हमें सिर्फ वहां तक पहुचना है, अब आपकी जो पढ़ाई है, वो आगे कैसे चलेगी, अभी पढ़ाई का सर, कुछ नहीं कह सकते हैं, हमें कुछ नहीं पता भी, हम लोगों को अभी कोई आइडिया नहीं है, कि कैसे होगा, क्या होगा, क्योंकि Ukraine की condition सभी अब तो नोर्मल होता हुए, नहीं दिखरी, कौन सा यह चल रहा था, मेरा फोर्थ यहर था सर, अब तो देखिये सर, गौर्मेंट यह एल्प कर सकती है, अगर गौर्मेंट कुछ करें तो हम लोगों के लिए, सोरोग के पिता जी भी हमारे साथ मोज़ूद है, सर, क्या नाम रहा है का, सुसील जैने जी, जैन साब क्या कहोगे, किस तरह से जब आपको लगा कि वहाँ पर लडाई छिड़ गई है, बच्चा आपका वहाँ था, कैसा महसूस कर रहे थी, उस टेम तो जी तना पैनिक फि हाँ हमारे बच्चे सेफ हैं, फिर युद में सेफ कौन होता है, इसलिए हर टाइम यही पैनिक रहता था दिमाग में, अगवे बच्चे कभी इंडिया आऊ ही नहीं, तो प्रमात्मा ने, हमारी गोवर्मेंट ने बहुत ही प्रियास किया, जिसके कारण हमारे बच्चे अम उन सभी लोगों का आम दनेवाद करते हैं, और हम अपने बच्चा हमारे पास आ गया, तो उसके लिए हम बहुत खुस हैं, बहुत खुस हैं, बहुत दुआई देते हैं, और सभी बच्चे अपने देश में सुरुक्षी ताजाए, हम परमात्मा से यह भी दुआ करते हैं, अब आगे जैसे पढ़ाई को लेकर हैं, पढ़ाई कैसे चले गया हैं? पढ़ाई के लेकर पढ़ाई को तो जी, देखो, वहाँ चार साल होगे बच्चे को, चार साल में पैसा भी बहुत लग गया है बच्चे का, और बच्चे का टाइम भी लग गया है, अब तो हमारी ग बच्चे के नंबर जितने थे उन नंबरों के हिसाब से यहां मेडिकल कोलेज में दाखला नहीं हुआ था इसलिए आमारी मजबूरी थी बच्चा ये कह रहा था कि आमने मैंने अबिबिएस करनी है तो इसलिए हमने यह फैसला लेना पड़ा वेचल बेटा बाहर करवा देते हैं तेरे को तो इन आलातों में हमने बाहर इसको अबिबिएस करने के लिए बेज़ा था आज कैसा महसुस कर रहा है आज तो बहुत प्राउड है अपनी गौर्प सरकार पे गई हुए थे और जिस तरह से वहाँ पर रूस और युकरियन के बीच जंग छेड़ी तो इन्हें वापिस गंगा ओप्रेशन जो भारत सरकार ने चलाया उसके तहती ने जो है भारत वापिस लाया गया है हर्यानावत्सों के लिए देखते रहिए अनिल खत्रेगी खास र